हेलो स्टूडेंट्स, तो गुड इवनिंग सभी को। तो एक बार फिर से हम अपनी क्लास जो Speed Distance Time, चाल समय और दूरी की है, उसमें हम रेलगाड़ी के सवाल लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं, जैसा हमने पिछली वीडियो में कहा था। तो देखिए ये वाले जो सवाल है हमारे, ये आप जो रेलगाड़ी के सवाल हैं, इनको ये मान लीजिए कि आपके जो एग्ज़ाम में ज़रूर आपको देखने को मिल जाते हैं। किस तरीके से इनको सॉल्व करना है, यहाँ पर बहुत सारे कुछ मतलब कि फॉर्मूलेज होते हैं, उनको हम देखेंगे। तो जैसा कि हमारे सवाल में लिखा हुआ है कि एक रेलगाड़ी की लंबाई 150 मीटर है और उसकी चाल चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, तो वह रेलवे पटरी के किनारे खड़े व्यक्ति को कितने समय में पार कर लेगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये सवाल समझते हैं कि सवाल है क्या। देखिए जैसे ही हमारी रेलगाड़ी है, तो इसकी जो हाँ यहाँ सवाल है, सवाल के हिसाब से ये हमने दिया गया है कि जो टो, टोटल रेलगाड़ी है वो हमारी 150 मीटर लंबी है और ये जो रेलगाड़ी है सॉरी, ये आपको चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से इस साइड को आ रही है, किलोमीटर प्रति घंटा। अब जब ये इस स्पीड से इधर को आ रही है तो हमेशा ध्यान रखना, चाहे कोई खंबा है चाहे कोई आदमी है, कोई भी पॉइंट ऑब्जेक्ट मतलब कोई बिंदु तरीके तरीके का कोई बिंदु होता है, तो उसके लिए ये मान लीजिए कि जो दूरी होती है, जो ट्रेन की दूरी होती है, वही उसके द्वारा चली गई दूरी होती है। जैसे कि यहाँ पर जो हमारा है क्वेश्चन में भाई हमसे पूछ रहा है उसकी कितने समय में पार कर लेगी, तो सबसे पहले आपको ध्यान में आना चाहिए कि भाई हमारे पास जो समय है, समय का सूत्र आपका होता है समय का दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल हमारा सूत्र होता है। तो दूरी मैंने आपको बता दी कि जब भी किसी ट्रेन, कोई व्यक्ति, कोई खंबा इसको पार करेगी तो वो जो दूरी होगी वो उसी की अपनी दूरी होगी बटे जो ये चौवन किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है। आप एक काम करिए, इसे मीटर पर सेकंड में पहले आपको बदलना है, क्योंकि जो आपकी दूरी है वो मीटर में है। तो मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए मैंने आपको बता चुका हूँ कि चौवन में आप पाँच बटे अट्ठारह की गुणा कर दीजिए, अट्ठारह तिया चौवन हो गया, तीन पंजे पंद्रह आ गया यहाँ। अब इस पंद्रह से आप इसको काट दीजिए तो दस आ जाएगा। तो इसका मतलब दस सेकंड में जो है वो इस व्यक्ति को ये जो ट्रेन है वो पार कर जाएगी। बहुत अच्छे से आपको सवाल समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलते हैं अगला सवाल। देखिए क्वेश्चन की हमारी सेंस समझ लीजिए। क्वेश्चन आपका बिल्कुल पुराना वाला ही है, लेकिन हल्की सी एक चीज़ इसमें जुड़ गई है, वो है आपकी कि एक यहाँ पर व्यक्ति है, जो एक व्यक्ति है वो यहाँ पर ये मान लीजिए कि ये जो व्यक्ति है ये आपका इस डायरेक्शन में चल रहा है और ये ट्रेन भी आपकी इसी डायरेक्शन में चल रही है। ट्रेन 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है और जो ये वाला व्यक्ति है वो 4 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रहा है। अब हमसे क्वेश्चन ये है कि बताइए कि यह ट्रेन, ये ट्रेन यहाँ से मतलब कि इसको कितनी देर में इस आदमी को वो पार कर लेगी, ठीक है ना। यदि ट्रेन की लंबाई 300 मीटर है, यहाँ 300 मीटर इसमें दी नहीं गई है तो 300 मीटर इस ट्रेन की लंबाई है। तो मैंने अभी आपको बताया, सवाल वही है कि भाई आपकी जो लंबाई है वो आपकी जो ट्रेन की लंबाई होगी वो दूरी होगी वो उसके बराबर होगी, ठीक है ना। तो यहाँ से देख लीजिए भाई, दूरी तो आपको पता है कि दूरी आपकी 300 मीटर चलनी है, लेकिन अब हमें बात ये जो दो दो स्पीड दे रखी है आपको इसका क्या करना है, तो इसका आपको ये करना है कि जब भी आपको एक ही दिशा में कोई दो व्यक्ति या दो वाहन या दो कोई भी चीज़ चलती है तो आपको एक सापेक्ष दूरी वहाँ निकालनी होती है। सापेक्ष दूरी निकालने के लिए आपको क्या करना है कि वहाँ पे मतलब कि जो मतलब कि ज़्यादा वाली है उसमें से माइनस कर देते हैं कम वाली, तो इसका मतलब 36 किलोमीटर प्रति घंटा। भाई आपने भी देखा होगा कि जब आप रोड पर जा रहे हैं, रोड पर क्या है कि आप कोई बाइक चला रहे हैं और आपकी स्पीड 40 है और आप इधर से पीछे से एक बाइक वाला आता है और उसकी भी स्पीड आपके बराबर ही होती है, तो एक सापेक्ष स्पीड आपको क्या नज़र आती है, वहाँ दिखता है कि वो बिल्कुल आपके साइड में चल रहा है, जैसे दोनों बिल्कुल रुक गए हों। तो वो रुके हुए इसलिए नजर आते हैं क्योंकि दोनों की दूरी एक सी हो जाती है और वो दोनों की दूरी एक दूसरे से माइनस करोगे तो वहाँ पे आपकी जीरो नजर आती है। तो उसी प्रकार जब हम सापेक्ष दूरी निकालते हैं एक ही दिशा में तो वहाँ माइनस हो जाता है। और लेकिन यदि सापेक्ष दूरी निकालते हैं आमने सामने के लिए, जैसे कोई तुम्हारे सामने से कोई गाड़ी आ रही है और तुम इधर से जा रहे हो, तो जब दोनों एक साथ क्रॉस होते हो तो आपको एक साथ ये लगता है ना कि कितनी तेज गई है। वो इतनी तेज इसलिए हो जाती है क्योंकि दोनों की सापेक्ष दूरी वहाँ पर, सॉरी चाल वहाँ पर क्या हो जाती है, जुड़ जाती है, ठीक है ना। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर क्योंकि सवाल कह रहा है कि 40 किलोमीटर से वो प्रति घंटा से ट्रेन ये उसी दिशा में जा रही है जिस दिशा में 4 किलोमीटर प्रति घंटा से व्यक्ति जा रहा है, तो वहाँ पर आपको 40 में से 4 माइनस हो जाएगा तो आपका 36 बच जाएगा। अब आपको क्या करना है, क्योंकि 36 किलोमीटर को आपको बदलना है आपको मीटर पर सेकंड में, तो पाँच बटे अट्ठारह की आपको क्या करनी पड़ेगी, गुणा करनी पड़ेगी, अट्ठारह दूनी छत्तीस और यहाँ पे दो आ गया, दो पंचे दस, इसका मतलब 10 मीटर प्रति सेकंड है। तो अब आपको क्या करना है कि 300 को भाग कर देना है आपको 10 से, ठीक है ना। यहाँ से आपने इसको काट दिया तो इसका मतलब 30 सेकंड, 30 सेकंड में उस व्यक्ति को ये ट्रेन पार कर लेगी, ठीक है। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आपको। देखते हैं एक और सवाल। तो देखिए क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि एक 30 किलोमीटर घंटे की चाल से एक ट्रेन जा रही है और उसमें एक बैठा व्यक्ति है। बाई चांस मान लो कोई भी एक व्यक्ति है कि जब ये ट्रेन इधर से होकर जाएगी, भाई ये ट्रेन इधर से होकर जाएगी, तो मान लो इसी व्यक्ति को जो है कि ये ट्रेन जो दिखती है वो दिखती है मतलब कि, कि उसे 200 मीटर जो लंबी ट्रेन है उसे वो 9 सेकंड में पार कर लेती है। तो हमें ये बताना है कि दूसरी जो ट्रेन है उसकी चाल क्या है।
तो देखिए इस सवाल में सबसे पहले हमें जो मानना है, हमें मानना है कि जो दूसरी ट्रेन है, हमने मान लिया ये वाली जो ट्रेन है, जो दूसरी ट्रेन है उसकी स्पीड जो है वो, एक की जो ट्रेन है वो एक्स है, एक की हमें दे रखी है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो जो टोटल जो सापेक्ष जो हमारे पास जो रिलेटिव स्पीड आ जाएगी, जो सापेक्ष चाल आएगी, अभी मैंने बताया कि दोनों अपोजिट जा रही हैं, तो अपोजिट जाते समय दोनों चाल जुड़ जाती हैं, तो ये हो जाएगा तीस प्लस एक्स, ठीक है ना। लेकिन तीस प्लस एक्स जब ये होगा तो आपको एक बात और इसमें मैं बता दूं कि 30 प्लस एक्स करने के बाद इसमें पाँच बटे अट्ठारह की गुणा होगी, क्योंकि जो लंबाई है ट्रेन की वो 200 मीटर है और ये आपके किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो यहाँ आपको पाँच बटे अट्ठारह कर लेना है, ठीक है ना। अब यहाँ से आप इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इसको 30 प्लस एक्स गुणा पाँच बटे अट्ठारह यहाँ से आगे इसे करना है, तो आगे चलते हैं। तो देखिए ये जो है हमारे पास कि 30 प्लस एक्स गुणा पाँच बटे अट्ठारह, ठीक है ना। अब यहाँ से इसका क्या करना है हमको, इसको देख लीजिए। यहाँ से हमें एक बात हमें पता करनी है कि जो दूरी होती है, यहाँ पे दूरी का आप फॉर्मूला लगाइए। दूरी का फॉर्मूला होता है चाल गुणा समय। तो देखिए अब हमें सब चीज़ पता है, चाल हमें पता है कि जो 30 प्लस एक्स है, ठीक है ना, और गुणा पाँच बटे अट्ठारह गुणा समय, समय कितना ले रही है वो नौ सेकेंड, नौ सेकेंड में उसको पार कर रही है और टोटल दूरी कितनी चलनी है 200। अब आपके पास एक इक्वेशन आ गई, इस इक्वेशन को आप सॉल्व कर दीजिए। देखिए इसकी इधर आप लाइए, इधर गुणा करिए तो इधर हो जाएगा अट्ठारह दूनी छत्तीस सौ बराबर। अब इधर देखिए नौ पंजे पैंतालीस हो जाएगा, क्योंकि इसकी और इसकी जब आप गुणा करेंगे तो अब पैंतालीस में आप तीन की गुणा करिए और प्लस भाई तीस गुणा पैंतालीस और प्लस पैंतालीस एक्स। तो ये आपको आता होगा कि ब्रैकेट को सॉल्व करना कैसे करते हैं। अब देखिए अब आपको क्या करना है, इस 30 और 45 की जो आपकी गुणा करके आई, जो 30 और 45 आपके गुणा करके आ रहे हैं वो है आपका 45 तिया। भाई 45 तिया हमारे पास कितना होता है, ठीक है 135। तो मतलब इसको आप कर लीजिए, क्या ठीक है, तो हमारे पास हो गया, इसको आप माइनस इधर से कर दीजिए 3600 और माइनस कितना हमारे पास हो जाएगा 1350 और बराबर पैंतालीस एक्स। तो अब आप क्या है, इसको यहाँ माइनस कर लीजिए, तो हमारे पास माइनस करके आ जाएगा भाई, हमारे पास हो जाएगा छत्तीस सौ माइनस तेरह पचास। तो तेरह पचास करने के बाद हमारे पास आ गया बाईस सौ पचास। अब आपको क्या करना है, बाईस सौ पचास में भाग कर देना है आपको, बाईस सौ पचास में किसका भाग कर देना है, इस पैंतालीस का, ठीक है ना। बाईस सौ पचास और भाग कर दीजिए पैंतालीस से, तो आपका x की वैल्यू आ जाएगी। तो अब बाईस सौ पचास को भाग कर दीजिए आप पैंतालीस से, तो हमारे पास कितना आ गया पचास, ठीक है ना। ये पचास जो हमारे पास क्या पूछ रहा था, दू, दूसरी ट्रेन की चाल पचास किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है।
पर ये एक मिनट, यहाँ से जो आ रहा है ना ये हमारे पास, ये यहाँ से मुझे लग रहा है क्योंकि यहाँ सब कुछ हमने उसमें बदल लिया था ये आ, मीटर पर सेकंड में, तो आप इसको वापस किलोमीटर पर आवर में चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ से ये आपके समझ में आ गया, ठीक है जी, ठीक। अब आगे चलते हैं, अब हमारे पास आ जाएगा, हम्म, ठीक है। देखिए किलोमीटर प्रति घंटा ही ये होगा, क्योंकि वहाँ जो हमने ब्रैकेट में अंदर रख रखा था ना वो तीस प्लस एक्स, तो वहाँ पे वो किलोमीटर प्रति घंटा में ही था। तो आप इस चीज़ को निश्चित दीजिए। बाकी आप अगला सवाल देखिए। तो देखिए सवाल हमारा काफ़ी सिंपल है। तो हमसे कह रहा है कि एक 270 मीटर लंबी ट्रेन 30 मीटर प्रति सेकंड चाल से 180 मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार कर लेगी। जब भी आपका ऐसा सवाल आता है तो आपको एक बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी होती है कि जब भी कोई ट्रेन जो लंबाई उसकी कुछ भी है, यहाँ पे जैसे 270 मीटर लंबाई है, जब इस पुल को पार करेगी 180 मीटर को, तो जब वो यहाँ पर पहुँचेगी पार करके, तब वो इतनी दूरी चल गई होगी। यहाँ पे ये कंसेप्ट आपको बिल्कुल ध्यान में रखना होता है। तो हमारे पास यहाँ पे, यहाँ से देख लीजिए 18 और ये मतलब कि 270 और 180, इन दोनों को जोड़ के वो टोटल लंब दूरी होगी, और बटे जो उसने दे रखा है कितना, 30 मीटर पर सेकंड। तो मतलब यहाँ से इसको भाग कर लीजिए तो 15 मतलब कि कितने समय, 15 सेकंड में इसे वो पार करेगी। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना होता है जब भी चौतरे की किसी प्लेटफॉर्म की हमें दूरी देता है या फिर हमें कहीं भी ट्रेन की दूरी देता है, तो दोनों प्लस होती हैं और तब जाकर वो उसको पार कर पाती है, ठीक है। तो देखिए ये वाला सवाल हमारा काफ़ी एक प्रकार से टेक्निकली से कह दीजिए, क्योंकि इसमें हमारे कुछ कंसेप्ट्स के बारे में इसको बताया गया है, क्योंकि यहाँ से इस, यदि आपके कंसेप्ट क्लियर हैं तो ही आप इस सवाल को कर पाएंगे। सवाल में कह रहा है कि रेलगाड़ी 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 14 सेकंड में तथा प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को 10 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए। तो हमने मान लिया यहाँ से रेलगाड़ी की जो चाल है वो आपकी एक्स मान ली, लेकिन रेलगाड़ी की चाल से ज़्यादा ज़रूरी है हमें कि रेलगाड़ी की आपको लंबाई भी पता हो, क्योंकि लंबाई नहीं पता तो यहाँ आप उसको सवाल को नहीं कर पाएंगे। हमने लंबाई मान ली वाई। तो देखिए जिस समय वो व्यक्ति, ये जो ये जो व्यक्ति है जो 10 सेकंड में पार कर रही है, इस व्यक्ति को पार करने के लिए भी मैंने पहले सवाल में बताया कि वहाँ जो दूरी है, दूरी वो अपनी चलेगी जो उसकी ट्रेन की लंबाई है, गुणा उसकी चाल, चाल चाल कितने ट्रेन की एक्स, और गुणा कितने सेकंड में पार कर रही है 10। तो यहाँ से आपका जो दूरी y बराबर दस एक्स आपके पास एक इक्वेशन हो जाएगी, इसको आप एक कह देंगे। उसी प्रकार आप दोबारा इसको सवाल को देखिए, जहाँ पर आपको 50 मीटर लंबी ट्रेन को दूरी जो चलेगी, एक तो 50 पहले खुद की चलेगी प्लस वाई वो दूरी चलेगी जो ट्रेन की अपनी खुद की लंबाई है, बराबर, तो आपके पास चाल गुणा दूरी बराबर चाल गुणा समय, चाल कितना उसका एक्स, लेकिन उस कितनी देर में पार कर रही है उन्हें चौदह सेकंड में, तो यहाँ से ही हो गया हमारे पास चौदह एक्स। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे दो इक्वेशन हो गई, दो इक्वेशन के आधार पर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, देखिए आपको पता है कि y बराबर दस एक्स है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो ये वाली जो कंडीशन है यहाँ, यहाँ आपको y बराबर दस एक्स रख देना है। तो पचास प्लस दस एक्स और बराबर यहाँ कितना है चौदह एक्स, इसको आप इधर ले आइए, तो यहाँ पे लाने के बाद हमारे पास बच जाएगा पचास बराबर चौदह एक्स में से आप दस एक्स घटा दीजिए तो हमारे पास जो आ जाएगा वो आ जाएगा चार एक्स। तो x बराबर पचास बटे चार, ठीक है ना। तो x बराबर हमारे पास पचास बटे चार आ जाएगी इसकी दूरी, पचास बटे चार, ठीक है ना, पचास बटे चार। तो ये आपका इस तरीके से हमारा जो सवाल है वो आपका हो गया। इसको आप किलोमीटर प्रति घंटा में भी बदल सकते हैं या मीटर पर सेकंड में, जैसा आप चाहें वैसे कर सकते हैं। लेकिन हमारा जो सवाल है उस रेलगाड़ी के हमारे ये वो सवाल हैं जो अक्सर आते हैं, ठीक है ना। और इसमें एक सवाल हमारे पास और होता है, उसको और देख लें। तो देखिए सवाल ये भी आपका काफ़ी अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर हमसे कह रहा है कि एक रेलगाड़ी स्टेशन ए से प्रातः आठ बजे बीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से स्टेशन बी की तरफ चलती है। माना यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, एक ट्रेन इधर को चलती है और उसी सॉरी उसी साइड से दूसरी ट्रेन चलती है। तो जो पहली ट्रेन चली थी वो 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चली थी, दूसरी जो चली है 25 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चली है। लेकिन यहाँ पे जो अंतर है वो है कि एक आठ बजे चली थी और एक नौ बजे चली है, इसका मतलब एक घंटे का दोनों के टाइम के बीच में अंतर है। लेकिन यहाँ पर देखिए आपको एक बात हमसे ये पूछ रहा है कि किस जगह पर और मतलब कि कहाँ पर कितनी दूरी पर ये ट्रेन मतलब एक दूसरे को मतलब पार कर जाएंगी या फिर एक मान लीजिए मिल जाएंगी। तो मिलने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर एक चीज़ सेम होगी, क्योंकि जिस समय ये हमने मान लिया टी समय पर ये मिलेंगी, तो टी समय पर जिस समय ये मिलेंगी उस समय आप देख लीजिए कि उस समय दूरी दोनों के द्वारा चली गई सेम होगी। यहाँ इसी दूरी को बराबर रखते हुए हम लोग बात करेंगे। तो दूरी के लिए आप यहाँ से बात कर लीजिए कि दूरी का सूत्र होता है चाल गुणा समय। तो चाल यहाँ पर कह रहा है कि जो पहले की है वो बीस है, बीस किलोमीटर पर आवर, लेकिन वो जो है वो जिसकी चाल बीस है वो एक घंटे पहले जा चुकी है, इसका मतलब समय जो है वो टी से एक घंटा ज़्यादा ले रही है। उसके बाद जो दूसरी है उसकी दूरी कितनी है, उसकी 25 किलोमीटर प्रति घंटे से वो चल रही है और जो समय वो ले रही है वो ले रही है टी। अब आप इन दोनों को बराबर रख दीजिए और बराबर रखने पर ही आपका सवाल सॉल्व होता है। तो देखिए यहाँ से इसको कर लीजिए, यहाँ से मैं इसको रख देता हूँ। देखिए पच्चीस टी बराबर यहाँ पे हो जाएगा बीस और टी प्लस एक, तो यहाँ से हो जाएगा पच्चीस। ये देखिए इसको आप सॉल्व कर लीजिए, पच्चीस बराबर इसको रफ कर लीजिए, ठीक है, यहाँ से ये हो गया, तो ये हमारे पास आ गया पच्चीस बराबर बीस टी और प्लस का बीस, ठीक है ना। अब आप एक काम कर लीजिए, इसको आप इधर ले जाइए, या पाँच टी आ गया और इधर रह गया हमारा बीस, तो टी बराबर चार, ठीक है ना। तो हमारा जो कह रहा है कि कितनी दूरी पर ये हमें करेंगी, तो टी बराबर चार आ गया। इसका मतलब आप पच्चीस टी में गुणा कर दीजिए तो पच्चीस चौका सौ, सौ किलोमीटर दूरी पर वो जहाँ से चली थी वहाँ से वो मिलेंगी, ठीक है ना। क्योंकि देखिए मैंने यहाँ पे इसमें पच्चीस का गुणा क्यों करी, क्योंकि हमारा जो फॉर्मूला होता है वो चार गुणा समय होता है। चार घंटे बाद वो एक दूसरे से मिलेंगी, तो चार घंटे की आप पच्चीस में मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पच्चीस चौका सौ आपका आंसर आ जाएगा। आप नहीं चाह रहे कि वहाँ आप मल्टीप्लाई करें तो आप इसमें भी कर सकते हैं, बीस प्लस टी प्लस एक में, तो यहाँ पर चार रखेंगे, <clears throat> चार और एक पाँच और बीस पंचे सौ, सौ किलोमीटर की दूरी पर वो एक दूसरे से मिलेंगे। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जिसको ऐप क्लास से जुड़ना है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर जुड़ सकता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है सब कुछ, सैम्पल पेपर, पूरा सिलेबस हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो बात करेंगे next time. Okay, good bye.